के साथ में अपने वक्त अभी रखता हूं धन्यवाद थांक यू थांक यू थांक यू श्री नीरत शेकर ट्वेल मिनिट्स यू आप मैं राश्पती अविवाशन के समर्थन में खड़ा हूँ आऊं और सबसे पहले जो नतिस तारीक को जो हुआ अविवाशन के समय जो 16-17 पार्टियों ने भहिशकार किया उस भाशन का बहुत दुखद घटना है अम लोगे जितने भी संसिदी जीवन मेरा हुआ है उसमें मैंने ऐसी घटना नहीं देखी जब पूरा विपक्ष राश्पती के भाशन सुनने नहीं आए ये एक सरकार के विरोध में नहीं है राश्पती जो एक सब्धानिक पद है सो सबसे शर्फशेष्ट पद है मलोके देश का उसका अपमान है और मुझे आश्यरी इसलिए हो रहा रहाश्पत इसलिए लग रहा है कि भाशन सुनने तो लोग नहीं आए लेकिन यहां भाशन देने सब लोग उपस्तित हो गए है अप लोग आके भाशन दे रहे हैं और यही बात मैं कहना चाहता हूं और यही बात जो मेरे किसान भाई उन सीमाओ पर बैठे हैं उन से मैं यही बात कहना चाहता हूं कि इन लोग को आप ज़रूर पहचानिये, जो आज सदन में खड़े होकर, मेरे कुछ सदस लोग जोड जोड से भाशन दे रहे थे, कि क्या अन्याय हो रहा है, कितना कष्ट पहुंच रहा किसानों को, कि निशानों को कष्ट बारे में जानते, तो जानते कि सरकार ने क्या क्य किया किसानों के लिए कैसे किसानों की जो जिंदगी उसको खिशाल करा आगे बढ़ाने का काम किया मुझे मैं किसान भाईयों से कहना चाहता हूं कि इनको पाचानी यह लोग चाहते हैं कुछ लोग बोल रहते हैं वो चाहते हैं कि पंजाब में उनकी सरकार आ जाए कुछ लो मैं चाहूंगा हमारे वरिष नेता कई चले गए गुलामनवी चले गए आधरणी दिगवेजे जी है जैराम रमेज जी है मैं और लोगों से भी कहना चाहूंगा मनोज जी नहीं है उन लोग से कहना चाहूंगा कि आप लोग निर्नेले अपनी पार्टियों का जो आपके यूवराज हैं उनके कहने पर चलेंगे तो पार्टी 415 से 40 से पहुंचाई या अगली बार 5 पर पहुंच जाएगी इसलिए अ अधर्णी मंत्री जी ने सारी बाते कह दी मैं उसको दोहराना नहीं चाहता हूं लेकिन आज आप देश के किसान से तो पूछेंगे हम अगर हम मैं बार बार सुन रहा हूं कि आप बिलकुल बाती नहीं सुन रहे हैं ताना शाह हो गया हैं आप किसी की बात नहीं सुना चाह 19 महिने हमसे कोई मिलने नहीं आया एक आदमी डर के कोई मिलने नहीं आता था ये तानाशाही होती है तानाशाही ये होती है हमारे पूर प्रधानमंत्री आदर्णी नरसिमा राओ जी जब पद से हटे तो उनका घर कॉंग्रेस मुख्याले से आदा किलोमेटर भी नहीं था उनसे एक व्यक्ति नहीं मिलने जाता था ये तानाशाही होती है तानाशाही ये नहीं होती है कल हमारे एक मित्र खड़े होकर हमारे प्रधानमंत्री के बारे में व्यक्तिकत टिपनी कर रहे है कि उन्होंने दाड़ी बढ़ा लिए उन्होंने ये कर लिया अगर कुछ कर रहा है आप उनकी कारियों को देखिए प्रधान मंतरी की शकल देखने के लिए और उसके लिए प्रधान मंतरी निए इस देश ने उनको चुना है उनको चुना है वो देश के लिए काम कर रहे हैं देश का अनमान पूरे देश में पूरे विश्व में उन्होंने बढ़ा है इसलिए उन्होंने काम किया उनके जो औ कि हमारा पहले से है बंगाल में कोई कोई योजना उनकी पहले से चली तो इसको भी जोड़ लीजिए केंद्र की भी योजना जोड़ लीजिए आप दी यह पांच लाग के जगए दस लाग दीजिए वहां के लोगों क्यों नहीं कर सकते आप इसलिए नहीं करते हैं आप कि आ प्रधान मंत्री की योजना है ये प्रधान मंत्री कल को यौर होगा तो वो प्रधान मंत्री के योजना है तो इसलिए आप मैं चाहूंगा कि अपने बंगाल के साथियों से कहूंगा आप बंगाल के लोगों से अपील करूंगा कि जानिये कौन सी सरकार जो है जो आपके कि लिए काम करेगी आपके सम्मान के लिए काम करेगी मैं एक चीज कहना चाहता था मेरे पर समय कम है लेकिन मैं जरू कहना चाहूंगा तीन सो सतर धारा जो हटी है मेरे मानना है कि ये सबसे अच्छा काम पिछले कई सालों में हुआ है इसलिए मैं कहा रहा हूँ मैं व्यक्तियत रूप से हो सकता है ये मेरा मन है क्योंकि जब भी हम भाशर देते थे उसके पहले हम लोग बार बार ये बात दोरानी पड़ती थी क कि जम्मू काश्मीर भारत का अभिन में अंग है ये क्या मतलब है भाई पहले भी अभिन अंग है आज भी था लेकि हम लोग पहले बोलते थे क्योंकि हमारे मन में कोई शंका थी कि वो अंग नहीं हमारा लेकिन 370 हटने के बाद लगातार हम लोग ये बात कहना लोगों ने बंद कर दिया है और ये बहुत बड़ी बात है ये और मुझे नहीं पता कि आप लोग क्या सोचते हैं लेकिन जो आम आदमी है उससे इस बात से जुड़ा हुआ है उससे लगता है कि हां कश्मीर अब हमारा एक अभिन अंगा है और हमारे साथ है अधरनी गुलाम नवी जी कह सोच उनकी बारे में सोचिए उन्होंने जो कहा है लड़ा की लोग इतना खुश है युनियन टेरिट्रीटरी बनने के बाद वहां अच्छे काम हो रहे हैं वहां विकास के काम हो रहे हैं सारी योजना भारत सरकार की जो वहां लागू नहीं थी आज वहां पर लागू है व मेरा समय अभी है शायद मैं एक योजना जो माननी प्रधानमंत्री जी ने शुरू की है जल जीवन योजना ये मेरे लिए और हम जिस शेत्र से आते हैं बलिया और जो गंगा के किनारे का इलाका है जहां पर आर्सिनिक पानी की बहुत बड़ी समस्या है जो प्रधानमंत्री जी का योजना है कि 2024 तक हर घर तक पानी पहुचाएंगे नल से ये बहुत महत्पूर योजना है क्योंकि मेरा ये मानना है कि पिछले 70-72 साल में हम लोग अपने लोगों को सच पानी पीने का नहीं दे पाएं यह हम लोग में कमी गए मैं अपने बात नहीं कर रहा है सब की लोग और मैं जब देखता हूं उन बच्चों को जो आर्सिनिक पानी पीकर आज विकलांग है जिनकी आँखों की रोशनी चली गई है तो मुझे बहुत कश्ट होता है ये जो काम कर रहे है मानिये प्रधान मंत्री जी मैं चाहूंगा कि आप सब लोग उनका सहयोग करें औ और मुझे लगता है ये बहुत बड़ी योजना है अगर पूरी होती है 2024 तक तो ये देश के लिए बहुत महत्पून योजना होगी मैं फिर से एक बात और दोहराना चाहूंगा जो स्वाचाले वाला है मैं बार-बार ये कहता था जब मैं विपक्ष में था तब भी मैं य सबसे महत्पूर्ण सबसे अच्छी योजना है माने नीराजी कंकूरूट करिए वारा मिनिट होगे सर लगभग हो जाएंगे मैं मैं ये कहना चाहता था सोचाली की जो योजना है बहुत महत्पूर्ण योजना है ये हमारे सम्मान से जुड़ी हुई थी आप पता नहीं कि जाता था आज से साथ-ाथ साल पहले जब सबकों के किनारे का दिरिश्ट देखता था तो उससे सर्मनाक कोई दिरिश्ट नहीं होता था मुझे बहुत खुशी है कि आज हमारे सौचाली बन रहें और आगे भी ये काम होता रहेगा मैं फिर से अंत में एक बात कहके अपनी बात खत्म करूंगा मैं फिर से इसान जो इसान बेटे हुए और जिनको आपती है क्योंकि प्रधान मंतरी जी के मन में यह है कि समस्या दूर होनी चाहिए प्रधान मंतरी जी ने बार बार कहा कि मैं और उसका मैं यही समझ में आता है कि हर चीज का मजाग क्यों उड़ाया प्रधान मंत्री जी ने कहा मैं एक कॉल दूर हूं इसका यह मतलब नहीं कि फोन करिए आप मुझे प्रधान मंत्री जी का इसका यह मतलब है कि प्रधान मंत्री जी हमेशा तयार हैं बात करने के लिए और एक भी किसान अगर दुखी होता है तो प्रधान मंत्री जी को कश्ट होता है इसलिए प्रधान मंतरी जी बात कह रहे हैं मैं मैं कम से कम कुछ लोग वावा कर रहे हैं मैं यह कहना चाहता हूं कि मैं कम से कम अपने बड़े व्यक्ति की अनुभवी व्यक्ति की बात पर वावा कह रहा हूं कुछ लोग जिनको कोई अनुभव नहीं है जो काम करना यानता हैं उनकी बातों भी वावा करते हैं इसलिए उध्यान रखे कि ऐसी बातों को वावा ना करें जिससे देश का नुक्सान हो और ऐसा हो रहा है आपकी पार्टी का भी नुक्सान हो रहा है देश का भी नुक्सान हो रहा है तो इसको समझें मैं फिर से आपका अभार वे कि वालते हैं